नमस्कार, बातें दिल की में आप सबका एक बार फिर से स्वागत है। दिल की बातें दिल से करने का इस सिलसिला हमने शुरू किया था, अब ये अपने अंतिम दौर में आ पहुँचा है। बहुत सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज पर हमने बात की, क्योंकि हम ये चाहते थे कि हम सब मिलकर अपनी मेंटल हेल्थ, अपनी इमोशनल वेलनेस पर कुछ ज्यादा ध्यान दे सकें, क्योंकि ये एक बहुत इंपॉर्टेंट इशू है आजकल जो कई बार हम लोगों से अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इग्नोर हो जाता है। और आज हम एक बहुत अहम मुद्दे पर बात करने वाले हैं और मुद्दा है आत्महत्या या सुसाइड का। कौन सी ऐसी वजह होती हैं जो किसी एक व्यक्ति को खुदकुशी करने पर मजबूर कर देती हैं और कैसे हम किसी की जान बचा सकते हैं और अपनी भी जान बचा सकते हैं। इस तरह का कोई फैसला हम कभी जिंदगी में ना लें कि अपनी जान देनी पड़े। और इस सब पर बात करने के लिए अब मेरे साथ जुड़ रही हैं संजीवनी से वॉलंटियर काउन्सलर कल्पना जी। कल्पना जी, मुझे ऐसा लगता है कि अभी ये जो पूरा तेरह एपिसोड का हम सफर तय कर रहे हैं और आज सेकंड लास्ट हमारा ट्वेल्थ एपिसोड है, लेकिन सबसे सीरियस इशू अगर हम पूरा कहें, पूरे जर्नी का कहें तो शायद आज है।
हुँ।
suicide एक बहुत बड़ा मुद्दा है और बहुत हम आसपास अपने सुनते हैं और आजकल तो कई बार बहुत छोटे बच्चों की खुदकुशी की खबरें आती हैं।
हुँ।
तो सबसे पहले मैं चाहूँगी कि suicide as an issue आप एक काउन्सलर के तौर पर इसको कैसे देखती हैं, वो समझाएँ हमें।
हुँ। Suicide का शब्द सुनते ही हमारे दिमाग में एक घबराहट की बात आ जाती है। इसके बारे में हम बात नहीं करते हैं, इसके बारे में डिस्कशंस हम ज़्यादा नहीं करना चाहते हैं क्योंकि एक डर लगता है इसको सुन के। क्योंकि अगर कोई suicide करने में सक्सेसफुल है, तो वो एक इतनी फाइनल चीज़ है, उसके बाद तो कोई उपाय ही नहीं होता है ना।
हम्म।
कभी-कभी लोगों लोगों का क कैज़ुअली suicide के बारे में बात करते हैं, कभी-कभी उनका बहुत सीरियस इरादा होता है। तो हम बहुत बार सोचते हैं कि अगर कोई suicide की बात कर रहा है, तो उसका कोई इरादा नहीं है। अगर क करना होता तो कर लेता।
जी, जी, जी।
ये बात सच नहीं है। अगर कोई suicide के बारे में बात कर रहा है तो उसको प्लीज़ सीरियसली लीजिए। वो किसी तरह कोशिश कर रहा है कि मैं इसके बारे में बात कर पाऊँ किसी से।
हम्म। तो कल्पना जी, जितना सीरियस ये इशू है suicide का, अ, सबसे पहले तो मैं समझना चाहूँगी कि कई बार होता है हम किसी के मुंह से सुनते हैं कि I am I am very suicidal.
हुँ, हुँ।
कभी-कभी हम घबरा जाते हैं, हमें समझ नहीं आता क्या करें, इसकी फैमिली को इन्फॉर्म करें। कई बार हमारी सोच ये होती है कि अरे बोली तो रहा है या बोली तो रही है, करेगी नहीं, कर, करेगा नहीं।
हुँ, राइट।
या कई बार हम किसी की खुदकुशी की खबर सुनते हैं तो ऐसा लगता है अरे इसने बता दिया होता तो हम शायद कुछ कर पाते। और एक फोर्थ रिएक्शन जो मैं जरूर आपसे बात करना चाहूंगी कि लोग कहते हैं अरे वो तो हंसता खेलता भला इंसान दिखता था या लगती थी, ऐसा लगता नहीं था उसको देखकर कि वो suicide कर सकती है।
हुँ। हुँ। हुँ।
ये सारे एस्पेक्ट्स हम लोग जो पहचान नहीं पाते, समझ नहीं पाते, कभी इग्नोर कर देते हैं, कभी इनसेंसिटिव हो जाते हैं।
हुँ।
अ, इसको आप हम, हम कैसे ठीक कर सकते हैं सिचुएशन को?
सबसे पहले तो इस टॉपिक को सीरियसली लीजिए कि अगर कोई सुसाइड की बात कर रहा है तो हो सकता है कि उसके दिमाग में ये बात आ रही है और कुछ अंदाज़ा भी हो जाएगा उसकी ज़िंदगी में कुछ चल रहा है या कोई बिग लॉस है, क्यों कोई क्यों सुसाइड करना चाहेगा।
हम्म।
सुसाइड हम तब करना चाहते हैं जब हमारे को कोई और रास्ता नहीं दिखता है, कहीं से भी कोई लाइट नहीं दिखता है।
हम्म।
हमें उस टाइम ऐसे लगने लगता है कि हमारी जो समस्या है इतनी बड़ी है कि इसका कोई सुलझावा नहीं है, इसका एक ही सुलझाव है और वो है आत्महत्या। इस समय उस व्यक्ति को बहुत ज़रूरत है कि वो किसी से बात करे। दूसरा पॉइंट आपने ये कहा था कि कोई अ, अगर किसी को सुसाइड करना होगा तो वो कर लेगा, बात खत्म वहाँ। ऐसा लोगों को लगता है, पर ऐसा है नहीं।
हम्म।
बेसिक ट्रुथ ये है कि कोई भी मरना नहीं चाहता है, परेशान है, उसको कोई और रास्ता नहीं दिख रहा है, पर वो जो चाह रहा है कि कोई मुझे रास्ता दिखाओ, कोई मेरी बात सुनो, समझो, पर वो बात कर नहीं पाता है। क्यों? एक तो है कि उस एक सोशल स्टिग्मा है सुसाइड को लेके, उसको डर लगता है कि अगर मैं बात करूँगा तो अगला मुझे बुज़दिल समझेगा, कमज़ोर समझेगा या किसी तरह से जज करेगा।
हम्म। जी।
बहुत लोग यहाँ पे धर्म को भी ले आते हैं कि भाई ये तो पाप है, तो अगर आप मुझे पापी समझोगे तो मैं कैसे आपको आपके संग बात करूँ?
हम्म।
कानून का भी डर लगता है कि भाई का पनिशेबल बाय लॉ है तो ये डर लगता है कानून का।
हम्म।
हमें मदद चाहिए कि कोई हमसे कुछ पूछे, हम बात कर पाएँ।
हम्म, हम्म।
तीसरा पॉइंट आपका ये था, उसने मुझे बताया क्यों नहीं, काश वो ब-, किसी से बात करता। जैसे मैंने ऑलरेडी कहा, वो चाहता है पर उसे, उसे कोई चाहिए सुनने वाला, कोई चाहिए कि उन, वो जो क्लूज होते हैं कोई पहचाने कि उसका माइंडसेट ऐसा है, अम, वो परेशान है या डिप्रेस्ड है।
हम्म। हम्म। हम्म।
उसकी बहुत चाह होती है कि कोई सुने, पर हम लोग अ, जल्दी-जल्दी दिनचर्या में चलते रहते हैं और मैं हम लोग क्लूज नहीं पिकअप करते हैं।
ध्यान नहीं देते। हम्म।
जैसे एक लड़की थी, उसकी बहन अमेरिका से आई थी, वो अपनी बहन को बोली कि आप दिल्ली से अमेरिका जा रहे हो, मैं बम्बई से दिल्ली आपके संग फ्लाइट में चलूंगी और फिर दिल्ली से मैं वापस बम्बई आ जाऊंगी।
हम्म।
बहन ने इशारा नहीं समझा, कोई ऐसा क्यों करेगा कि फ्लाइट लेगा बम्बई से दिल्ली और दिल्ली से बम्बई साथ के साथ। क्या बात करना चाहती थी। उस बहन को कितना अफसोस हुआ जब उसको अमेरिका जाने पर यह खबर मिला कि अब उसकी छोटी बहन रही नहीं।
Oh my God.
तो ऐसे इशारे लोग देते हैं, हम के हमें सतर्क रहना पड़ता है, सुनना पड़ता है।
हम्म।
आपका चौथा था कि कोई हंसता खेलता है और फिर हमें आश्चर्य होता है कि उसने सुसाइड क्यों किया, कैसे कर लिया, कुछ पता ही नहीं चला। कुछ लोग आ, शब्दों में इशारा देते हैं, पर उनके इशारे पिक अप करने के लिए हमें बहुत सतर्क रहना पड़ता है। कुछ लोग तो बहुत डिप्रेस्ड हो जाते हैं, बहुत इरिटेबल हो जाते हैं, तो थोड़ा बहुत नज़र आता है। कुछ लोग बड़ी शांति से अ, हमें बा हमसे बात करते हैं। जैसे एक ये लड़की थी, 30 साल की हो गई थी, 2-3 नौकरियों से निकाल दी गई, नौकरी नहीं है, माँ-बाप के संग रह रही है, छोटी बहन की शादी हो गई, अब उसको बच्चा भी होने वाला है और उसकी शादी नहीं हो रही है क्योंकि उसके नज़रिया में वो मोटी है, बदसूरत है।
हुँ।
अ, फैमिली में बहुत बात होती रहती है उसकी शादी के बारे में, तो उसने डिसाइड कर लिया है, जब उससे बात किया कि भई तो क्या इरादा है तुम्हारा, तुम क्या करना चाहती हो?
हुँ।
तो बड़े कैज़ुअली वो बोली कि अभी मेरी पूरी फ परिवार हरिद्वार जा रही है, वहाँ मैं सोच रही हूँ नदी में, गंगा जी में समा जाऊँगी।
हुँ।
किसी को पता नहीं चलेगा और मेरी फैमिली खुश हो जाएगी कि एक प्रॉब्लम टली। तो कोई-कोई लोग बहुत माइल्ड ऐसे वो अच्छे से रह रही है, घर में खा रही है, पी रही है, पर अंदर जो परेशान है वो बातों लोगों को थोड़ा-थोड़ा बात कर-कर के हिंट दे रही होगी। सो जब ऐसा कोई हिंट दे हमें कि भाई मैं तो बहुत परेशान हूँ, मेरे माँ-बाप को मैं कितना दुःख दे रही हूँ, देखो मे मेरी शादी हो नहीं हो मुझे नहीं फ़र्क पड़ता है, पर उनके खातिर हो जाए।
हुँ।
देखो मैं उन पे पड़ी हुई हूँ, नौकरी भी नहीं कर पा रही हूँ, पैसे भी नहीं कमा पा रही हूँ, मैं पैरासाइट के जैसे उनके ऊपर पड़ी हुई हूँ, वही मुझे खिला रहे हैं। ऐसा छोटा-छोटा, छोटा-छोटा हिंट लो जब लोग देते हैं, तो उनसे बैठ के बात करो कि भाई अच्छा तो ये सब जो हो रहा है, तो तुम्हारे अंदर क्या हो रहा है?
हुँ।
क्या कर करने का सोच रही हो?
क्या कल्पना जी ये भी एक संभावना होती है कि कोई बहुत खुश दिख रहा है, बिल्कुल नॉर्मल दिख रहा है, लेकिन वो व्यक्ति अंदर से सुसाइडल है?
इतना खुश और इतना नॉर्मल अ, अगर दिख भी रहा होगा, तो कुछ-कुछ अंदाज़ा आपको कुछ-कुछ अलग-अलग तरीके से आपको बताएगा, उसका मन इस तरफ झुक रहा है।
हुँ।
मान लो कि कोई अ, बहुत खुश नज़र आ रहा है और अ, लोगों को फ़ोन कर रहा है, बात कर रहा है, बड़ी खुशी-खुशी से अपने पोज़ेशन्स दे रहा है, जिनसे सालों-साल बात नहीं किया या जिनको सालों-साल चिट्ठी या ईमेल नहीं लिखी, उसको सडनली उनसे टच में आ रहे हैं, वो खुश नज़र आ रहा है, परंतु ये नॉर्मल से परे है।
हुँ।
सो कुछ भी नॉर्मल से परे हो, तो थोड़ा बहुत सोचना चाहिए, थोड़ा बहुत भनक हमें पड़ना चाहिए।
हुँ। कई बार हमें खुद को समझ नहीं आता एक व्यक्ति को, क्या हम सुसाइडल हो रहे हैं, तो किस तरह की बातें हमारे मुँह से भी निकल सकती हैं जाने-अनजाने में, क्या हमें उस उससे भी सतर्क रहना चाहिए?
हुँ। हुँ, हुँ।
So what are the clues that a suicidal person gives?
Suicide usually अकस्मात नहीं होता है, it doesn't happen suddenly. हम अगर suicide के बारे में अगर थॉट हमारे दिमाग में आता भी है, तो ज़रूरी नहीं है कि हम एक्चुअली उस पे एक्ट करें।
हुँ।
एक थॉट और इंटेंट में फ़र्क होता है।
ठीक है।
इरादा होता है और एक ख़्याल, ख़्याल ठीक है सोच लिया कभी-कभी हम लोग सब बोल देते हैं, ओह!
हुँ।
ज़िंदगी से इतने फेड अप ही हो गए हैं, खत्म ही कर बट हमारा वो ख़्याल आया गया, पर उस पे हम सोचते नहीं हैं और।
हुँ, ज़िंदगी से थक गए हैं। हाँ, हाँ, खत्म, जी। हुँ, हुँ, हुँ।
इरादा वो होता है जब हम सोचते हैं कब करना, कैसे करना और उसके पहले क्या-क्या करके जाना।
ठीक।
तो हो सकता है कोई अब अपना वसीयत बनाने लगता है, कोई अपनी चीज़ें अपना गिफ्ट कर देता है, सब बाँटने लगता है।
हुँ।
बहुत लोगों का कब प्लान हो जाता है, जैसे इस लड़की का उदाहरण दिया कि जब वो हरिद्वार जाएँगे तो उसका कब और कैसे दोनों प्लान हो गया। तो उसका सीरियस सिचुएशन है, ये जस्ट ख़्याल नहीं है।
हुँ।
एक और क्लाइंट था यंग लड़का, वो गाँव से आया और बहुत तरक्की कर रहा था, अच्छी नौकरी कर रहा था और फिर उसने उसको कुछ पैसों की ज़रूरत पड़ी फैमिली के लिए, तो उसने ऑफ़िस से पैसे ले लिए।
हुँ।
सोचा कि 10 दिन बाद मुझे सैलरी मिल जाएगी, मैं वापस भर दूँगा।
वापस हुँ, हुँ।
उसकी बदकिस्मती ऐसी थी कि उन 10 दिनों में ऑडिट हो गया। ऑडिट हुआ तो वो पकड़ा गया।
हाँ।
पकड़ा गया तो सस्पेंड हो गया नौकरी से और कार्रवाई भी चल रही थी।
हुँ।
अब ये लड़का जिसको उसकी पूरी फैमिली समझती है कि भई ये एक आदमी है जो हमारे घर में ऊँचा जाएगा, तरक्की करेगा, उसके अंदर इतनी इतने शेम और ह्यूमिलिएशन की फीलिंग भर गई, इतनी शर्मिंदगी भर गई कि वो बर्दाश्त नहीं कर पा रहा था कि मैं अपनी फैमिली को कैसे फेस करूँ।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ, हुँ।
तो वो उसके उस उसके लिए ये चीज़ इतनी बड़ी लगी कि उसको लगा कि अब मुझे खुदकुशी तो करना ही पड़ेगा। उसने सोच लिया था कि मेरा भाई 15 दिन में आ रहा है, उसके पहले-पहले करना है। और उसके दोस्त के घर में एक वो अ, कंट्री मेड पिस्टल था, उसने वो भी चोरी कर ली थी। तो उसने तरीका भी सोच लिया, टाइम भी सोच
कब, कैसे सब सोच लिया।
तो इसको फिर बहुत सीरियसली लेना पड़ता है। ये तो प्लान उसके अंदर-अंदर चल रहा है, पर हमें कैसे पता चलेगा? मान लो कोई अपना अपने नाम में बहुत बड़ा लाइफ इंश्योरेंस ले ले, अचानक से वस वसीयत बनाए, अपनी चीज़ें देने लगे, उसका मूड बदल जाए, या तो बहुत ही ज़्यादा एक खुश हो जाए या बहुत इरिटेबल हो जाए या बहुत डिप्रेस्ड हो जाए, जो उसका नॉर्मल है उससे बदल जाए।
हुँ। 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 हुँ।
तो एक नॉर्मल शांत पर्सन सडनली बहुत खुशी-खुशी बात करने लगेगा तो हमें अजीब लगता है। कुछ ना कुछ मूड बदल जाता है।
हुँ, हुँ।
कुछ लोग ऐ और ऐसे भी होते हैं कि रिस्क लेने लगते हैं। गाड़ी चलाते हैं तो खूब तेज़ चलाना या शराब पी के गाड़ी चलाना या जो कभी ड्रग्स नहीं लिया अब ड्रग्स ले रहा है क्योंकि उसको कोई परवाह ही नहीं है अपनी अब।
हुँ, हुँ।
तो ऐसे रिस्की बिहेवियर भी हो जाता है। सब अपना सब फाइनेंसेस, घर-वर सब समेट के अच्छे से सेट कर लेना, ये सब एक्सटर्नल क्लूज़ होते हैं।
हुँ।
कुछ इसमें हमें कुछ ना कुछ अजीब लगेगा कि ये ऐसा क्यों कर रहा है? अचानक से ऐसा क्यों कर रहा है?
हुँ।
और तब हमारा दिमाग चलना चाहिए कि शायद एक क्लू से नहीं होता है, अनेक क्लू होते हैं। लॉस ऑफ जैसे इंटरनल लॉसेस होते हैं, शेम, सेल्फ एस्टीम, फेलियर। एक और क्लू ये होता है कि हमें अगर उस हम अगर उस व्यक्ति को जानते हैं तो हमें अंदाजा होता है कि उसकी जिंदगी में कुछ ना कुछ लॉस हो गया है, शायद नौकरी खो गई है या शायद एग्जाम में कुछ फेल हो गया हो, कुछ फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स, खूब लॉसेस, डेट्स, क्रेडिटर्स, ऐसा कुछ हो गया हो, मे बी रिलेशनशिप में कोई प्रॉब्लम हो गया हो, बहुत नजदीक का कोई मर गया हो, एक जैसे स्पाउस की डेथ या पेरेंट की डेथ या बच्चे की डेथ, ये हमें बहुत स्ट्रांगली अफेक्ट करता है।
हुँ। हुँ।
या फिर हो सकता है कोई ऐसी बीमारी हो जिसे हमें पता है कि भाई आगे जाके मरना ही है और बहुत तकलीफ दे रही है, तो हम सोचते हैं कि अब जैसे एग्जाम फेलियर है, आप और हम सोच सकते हैं कि ठीक है क्या खास बात है इसमें, अगले साल दे दो।
हुँ, हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। जी।
पर कुछ बच्चे ऐसे होते हैं, उनको आदत है कि उनके 98-99% आते हैं, अगर 94-93 आ गया तो उनके लिए पहाड़ टूट गई।
हुँ। हुँ।
बहुत बच्चे जब एग्जाम में फेल हो जाते हैं, माँ-बाप से डर के घर से भाग जाते हैं कि ट्रेन के सामने कूद जाएंगे। अगर आप रेलवे स्टेशन में कूली और इन लोगों से बात करो तो उनको तो एक्सपीरियंस होता है। एक्चुअली मेरे एक फ्रेंड का बेटा ऐसे भाग गया था और जो कूली था वो पहचाना और उसने उस बच्चे को बोला नहीं तुम जाओ अपने माँ-बाप से बात करो, अब माँ-बाप तुम्हारी बात समझेंगे और मान लो नहीं समझे तो सुसाइड बाद में भी कर सकते हो ना, पर एक बार घर जाओ माँ-बाप के पास।
हुँ। हुँ। घर जाओ।
सो पहचानना इतना कठिन नहीं है, एक कूली पहचान लिया।
ओह!
और इन सब से आंतरिक लॉसेस भी होते हैं ना, लॉस ऑफ सेल्फ एस्टीम, आत्मसम्मान खत्म, एक कॉन्फिडेंस खत्म हो जाता है। शर्मिंदगी बहुत बड़ा कारण है, बहुत ही बिग। अगर हमने कुछ किया हो या हमारे संग ऐसा कुछ हो रहा हो जिसमें हमें बहुत ज्यादा शर्मिंदगी की महसूस हो रही है, तो हम लोगों को, सोसाइटी को फेस नहीं कर पाते, फिर भी लग, फिर उस समय भी हमें लगना लगता है कि शायद ये रास्ता अपनाना चाहिए।
कल्पना जी, एक और सवाल मन में आता है, क्या हमेशा ऐसा है कि जो खुदकुशी करने वाला व्यक्ति है वो डिप्रेशन में ही होगा इसलिए सुसाइड कर लिया?
डिप्रेशन एक कारण होता है सुसाइड का। एक्चुअली जब बहुत सीरियस डिप्रेशन होता है तब तो हमारे पास एनर्जी, शक्ति ही नहीं होती है सुसाइड करने की। पर मान लो हम दवाई लेना शुरू करें, काउंसलिंग शुरू करें और हमारी डिप्रेशन थोड़ी सी इम्प्रूव हो जाए, उस समय हमारा एनर्जी भी ऊंचा जाता है।
हुँ।
वो बहुत रिस्की टाइम है, उस टाइम बहुत ध्यान रखना चाहिए क्योंकि उस टाइम एनर्जी भी है और डिप्रेशन भी है।
हुँ। हुँ।
दूसरे मेंटल इलनेस में, इलनेसेस में और जब हम बहुत ड्रग अब्यूज कर रहे हैं तो हमारा साइकोटिक बिहेवियर भी हो जाता है, उस टाइम भी रिस्क फैक्टर सुसाइड का हाई है।
अच्छा।
आम आदमी जिसको मानसिक बीमारी नहीं है, नहीं है, जो अल्कोहल और ड्रग्स का सेवन नहीं कर रहा है, उसके भी दिमाग में ये ख़्याल आ जाता है।
मेंटल हेल्थ इश्यू नहीं है जिसको भी। हुँ। हुँ।
बहुत सारे हमारे जो आते हैं क्लाइंट संजीवनी में, वो इस कैटेगरी में होते हैं। जैसे एक लड़की थी कि 10 साल से इस लड़के के संग थी, अब शादी होने वाली है, कार्ड छप गए हैं, बँट गए हैं, अ, लोग घर में गेस्ट घर में आने लगे हैं, उसकी बहन जर्मनी से पहुँच गई है और शादी के 15 दिन पहले लड़का कहता है, मुझे तो शादी नहीं करनी तुमसे।
हम्म। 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 हम्म।
इस लड़की का सुसाइड रिस्क इतना हाई था, इतना हाई था कि इसके जब फ्रेंड्स इसको संजीवनी में लाए, तो मैंने बोला कि हर समय इसके संग 2 जना होना चाहिए। इसको अकेला नहीं छोड़ सकते, एक जना अगर खाने जाए या बाथरूम जाए, तो एक जना उसके संग होना चाहिए।
हम्म, तो दूसरा My God.
कुछ लोगों का सुसाइड रिस्क इतना हाई हो जाता है।
क्लूज आपने समझा दिए कि जो खुदकुशी करने का ख्याल जिनके मन में आता है वो किस तरह की बातें कर सकते हैं, अ, उनके अंदर क्या क्लूज चल रहे होते हैं और बाहर वो कौन से क्लूज एक्सप्रेस कर देते हैं ताकि आसपास के लोग समझ पाएं। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, आसपास के लोग क्या करें, चाहे वो परिवार हो चाहे दोस्त लोग हों, हम कैसे किसी को सुसाइड करने से बचा सकते हैं?
हुँ। सबसे पहले तो सुनो।
हम्म।
जब आपको कुछ भी आइडिया लगता है, एक अंदाज़ा लगता है, एक भनक लगता है कि हो सकता है ये बहुत परेशान है, तो उसके संग बैठ के बात करो, टाइम निकालो, क्योंकि उसके जान से ज़्यादा इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं है।
हम्म, हम्म।
सुनो। जब उसको सुनो और उससे उसको बहुत सीरियसली लो और उससे बातचीत करते-करते सपोर्टिव हो, उसको ऐसा फ़ील कराओ कि आप उसकी बात सुनने को तैयार हो, आप किसी भी बात से शॉक नहीं होगे और उससे बातों-बातों में पूछो कि क्या तुम्हारा कुछ ऐसा इरादा है कि तुम अपने आप को हार्म करने वाले हो? क्या सोच रहे हो? कुछ ख़त्म करने का सोच रहे हो? जब आप उसको ऐसा मौका दोगे, तो वो ज़रूर शेयर करना चाहेगा आपके संग कि हाँ, मेरे संग ये चल रहा है और मेरे पास और कोई उपाय नहीं है। जब हम सुन रहे हैं और बात कर रहे हैं उनसे, तो कुछ चीज़ों का ख़्याल रखना चाहिए। एक तो है कि जैसे जैसे-जैसे हमारी उम्र बढ़ती है, हमारी सुसाइड करने की टेंडेंसी बढ़ सकती है।
हम्म।
तो जिससे आप बात कर रहे हैं, अगर उसकी उम्र ज़्यादा हो तो उसको और सीरियसली लीजिए और किसी तरह उससे बात बुलवाइए। ये भी जानना ज़रूरी है कि अ, लड़कियाँ ज़्यादा अटेम्प्ट करती हैं, परंतु जो मेल्स हैं वो ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं।
हम्म। हम्म। ओह!
तो बहुत ज़रूरी है, अगर आपके संग कोई आदमी बात कर रहा हो तो और ज़्यादा ध्यान रखो और उसको अकेला ना छोड़ो। क्योंकि कुछ तरीके होते हैं जिसमें आपको सेकंड चांस मिल सकता है। जैसे एक लड़की है वो 5 स्लीपिंग पिल्स ली, उससे आत्महत्या नहीं कर पाई तो अगली बार कोशिश करके और ज़्यादा लेगी।
हम्म।
रिस्क फैक्टर वही है और बढ़ गया बल्कि।
हम्म।
सो अगर कोई एक बार अटेम्प्ट करता है तो उसका रिस्क फैक्टर बढ़ गया है, उसको और ज़्यादा सीरियसली लो।
ये म कभी मत सम समझो कि ये अटेंशन के लिए कर रहे हैं, ड्रामा के लिए कर रहे हैं। अगर कोई अकेला रह रहा हो, उसके संग बहुत सीरियसली लो, बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं और काम करने के लोग आते हैं और बहुत सारे लोग अकेले रहते हैं। तो उस टाइम आपको उनके दोस्तों से कॉन्टैक्ट करना पड़ेगा और उनको दोस्त के दोस्तों को सतर्क करना पड़ेगा कि इसका ध्यान रखो, ख़्याल रखो।
हुँ, हुँ।
अगर आपको कुछ वो सब भी दिखे डिप्रेशन, एंग्ज़ायटी, हेल्पलेसनेस, होपलेसनेस तो भी उससे इन सब बात इन सब विषयों पे भी बात करके पता करो। जब पता चल गया, आपने पूछ लिया और उसने आपको बता दिया कि मैं सुसाइड करने वाला हूँ, देन बहुत इम्पोर्टेंट बात आती है। अकेले नहीं डील करना उससे। आपने सपोर्ट दिखाया, आपने एम्पैथी आपने बहुत दिल से बात की, आपके बात करने से आपको ये समझ में आ गया कि ये तो आत्महत्या करने वाला है और कुछ ही दिनों में करने वाला है।
हुँ।
तब अकेले नहीं हैंडल करना है। सबसे पहले तो फ्रेंड्स और फैमिली को इन्वॉल्व करो।
हुँ। ठीक है।
हमेशा उसके संग कोई रहना चाहिए और उसके बाद में उस व्यक्ति को प्रोफ़ेशनल हेल्प की ज़रूरत है। तो या तो उसको क्राइसिस इंटरवेंशन यूनिट के पास ले जाओ, सुसाइड प्रिवेंशन यूनिट जैसे कि संजीवनी है, या क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के पास ले जाओ या साइकियाट्रिस्ट के पास में।
हुँ। ठीक।
ये स्टेप बहुत ज़रूरी है।
एक सवाल यहाँ मेरे मन में आता है, आपने कहा कि अगर कोई तुमसे कहे कि मैं सुसाइड करने वाला हूँ या करने वाली हूँ। अगर कोई कहे मैं सुसाइड करना चाहता हूँ, उसकी सीरियसनेस और मैं सुसाइड करने वाला हूँ, दोनों की सीरियसनेस एकदम बराबर है, दोनों में हमें उतना ही अलर्ट होने की ज़रूरत है?
जो कहता है कि मैं सुसाइड करना चाहता हूँ, उससे कुछ प्रश्न वही पूछे द कब, कहाँ, कैसे वाले प्रश्न, यानी कि उससे ये पूछे कि अच्छा तुम सुसाइड की बात कर रहे हो, तो सोचा है कैसे करोगे?
हुँ। हुँ।
अगर वो बताता है कि मेरे पास तरीका है अ, कि मैंने ऑलरेडी स्लीपिंग पिल्स इकट्ठे कर लिए हैं या मैंने मेरे पास एक बंदूक है या अब कहता है कि पंखा से टंग जाऊँगा।
हुँ।
अगर उसने ये सब सोच लिया है कि कैसे करना है तो सीरियस बात हो गई।
हुँ। तो सीरियस है।
हाँ, और कहता है नहीं-नहीं, मैं तो ऐसे ही बोल रहा हूँ।
हुँ।
अगर आप पूछोगे तो बोलोगे हाँ, मैं मेरे मैं इतना परेशान हूँ कि मैं सोचता हूँ कभी सब खत्म कर दूँ, तो उसका रिस्क नहीं है।
हुँ। हुँ।
पर अगर आप अगर वो कह रहा है कि मैं इस-इस तरीके से करूँगा, तो रिस्क फैक्टर हाई है।
हुँ, हुँ।
तो कब किया कब करने का सोचा है? ये पूछोगे तो वो वो भी बता देंगे कि ज जैसे वो जब ह मैं हरिद्वार जाऊँगी तब मैं डूब जाऊँगी नदी में या मेरे पास बंदूक है या स्लीपिंग पिल्स हैं, बस मेरी फैमिली आएगी उसके पहले या कुछ या मेरा नेक्स्ट रिव्यू होगा उसके पहले।
हुँ।
आपको बता देंगे कब करेंगे, कैसे करेंगे क्योंकि ये सब विचार चल रहे होते हैं।
ये हाई रिस्क फैक्टर है। अगर ये नहीं सोचा तो अगर वो कहता है मैं करूँगा पर कैसे अभी तक नहीं पता, तो वो थोड़ा लो रिस्क फैक्टर होता है, पर उसको भी सीरियसली लेना चाहिए।
कई बार लोग सुसाइड अटेम्प्ट करते हैं और वो बच जाते हैं।
हाँ।
उसके बाद उनके आसपास के लोगों को किस तरह से उन्हें हैंडल, क्योंकि अगर आप उनको ताना मारेंगे बहुत चांसेस हैं कि वो पर्सन सुसाइडल है, दोबारा कोशिश कर सकता है। अगर फैमिली की तरफ से या फ्रेंड्स की तरफ से कुछ भी उल्टा सीधा या किसी ने हंसी हंसी मजाक कर दिया, कुछ लाइटली ले लिया या कुछ बुरा बोल दिया, हम कैसे उस व्यक्ति को डील करें जिसने अटेम्प्ट किया है सुसाइड का और वो बच गया है?
ये बहुत इम्पोर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि उस टाइम उसको सहानुभूति की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। वो ज़िंदगी में ही नहीं फेलियर है, अब देखो लास्ट सुसाइड में भी फेलियर हो गया, वो भी ठीक से नहीं कर पाया।
हम्म।
उस टाइम उसको सहानुभूति और अंडरस्टैंडिंग और सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। ऐसे होगा ही, लोग ताने मारेंगे, अम, नॉर्मल है, पर अगर उसके इर्द-गिर्द जो उसके खास लोग हैं, वो सपोर्ट दिखाएँ और वो उसके साथ-साथ चलें, तो हो सकता है वो सेकंड अटेम्प्ट ना करे, पर प्रोसेस है।
हम्म। ऐसे लोगों की भी काउंसलिंग होनी चाहिए?
काउंसलिंग बहुत ज़रूरी है, पर काउंसलिंग के साथ-साथ यूजुअली हम लोग दवाई भी अ, साइकियाट्रिस्ट के पास भी भेजते हैं और वो दवाई देते हैं, क्योंकि जो टेंशन है, वो दवाई से वो टेंशन थोड़ा कम हो जाता है।
हम्म। हम्म।
तो फिर वो बातचीत करने के अ, लायक बन जाता है और अपनी ज़िंदगी को नए सिरे से सोचने लायक बन जाता है।
हम्म।
जो सुसाइड करना सोच रहे हैं, उनको तो अंधेरा ही अंधेरा दिख रहा है और कुछ सूझ ही नहीं रहा है। पर वो सिग्नल्स भेज रहे हैं, हिंट्स भेज रहे हैं। अगर कोई नहीं सुन रहा है तो बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो आपकी बात सुन रहे हैं, जो स्किल्ड हैं।
हम्म।
अ, प्लीज़ आप उनके पास जाओ और उनसे बात करो।
मदद मांग।
और कोई नहीं समझ में आए तो एक साइकियाट्रिस्ट या साइकोलॉजिस्ट के पास में पहुंच जाओ।
हम्म।
पर कभी-कभी उनके उन उनको ये सब नहीं सूझता है और ये काम उनके इर्द-गिर्द वाले को करना पड़ता है। जो लोग उनके आस-पास हैं, जो सु सुसाइडल व्यक्ति के आस-पास हैं, उनका बहुत बड़ा रोल है। रोल ऐसे कहो तो कुछ भी नहीं कर रहे हैं, सिर्फ तो सुन रहे हैं, पर वो सुनने का रोल बहुत बड़ा है और वो सहानुभूति के संग अगर एम्पैथी के संग सुने, तो जो जो वो व्यक्ति जैसे-जैसे बोलता जाएगा, उसका टेंशन कम होता जाएगा, उसका रिलीफ बढ़ता जाएगा और तब उसका रिस्क फैक्टर भी थोड़ा कम हो जाएगा और फिर हम उसको हेल्प के लिए ले जा सकते हैं।
हम्म।
अगर हम एक जने को भी एक जने को भी ऐसे सुन करके और बचा लिए, तो कितना पुण्य का काम होता है।
एक बात आपकी बातें सुनकर मुझे ख्याल आ रही है कि ये बातें दिल की, नाम ही है बातें दिल की, और हमने इस सीरीज को शुरू किया था और पहला एपिसोड था संवाद, कि कैसे हम अपने दिल की बात कह पाएं, उसके बाद हम आगे बढ़े कि कैसे हम एक अच्छे लिसनर बन पाएं, कैसे हम सुन पाएं।
हुँ, हुँ। यस।
और देखिए आज जब हम सेकंड लास्ट एपिसोड पर आए हैं और बात वहीं आ गई है कि सिर्फ अगर हम सब लोग सामने वाले को अच्छी तरह से सुनना सीख लें, तो मेंटल हेल्थ के कितने सारे इश्यूज़ का हम सॉल्यूशन ढूँढ सकते हैं, समाधान ढूँढ सकते हैं।
हुँ। हुँ। यस। हाँ, और ऐसे को सुनना कल नहीं है, बाद में नहीं है, अभी।
हुँ। जी, जी।
अभी सुनना हो। हुँ।
एक फ़ादर ने कहा कि मेरे बेटे ने मुझे फ़ोन किया कि मैं आपसे बात करना चाहता हूँ और फ़ादर ने कहा हाँ बेटा मैं मीटिंग में हूँ, निकलते ही तुमसे बात करता हूँ। मेरे रोंगटे खड़े होते हैं इंसिडेंट याद करके और फ़ादर जब तक मीटिंग से बाहर निकला वो बच्चा सुसाइड कर चुका था।
सच्ची। हुँ।
तो वो फ़ादर को देखिए आप हमेशा के लिए वो गिल्ट हो गई कि जिस वक़्त बच्चे ने फ़ोन किया था, काश मैं मीटिंग छोड़कर उससे बात कर पाता और ये हम सबके साथ ही होता है कई बार।
हुँ। हाँ।
तो मुझे लगता है कि हम उतने जागरूक, उतने सेंसिटिव संवेदनशील हो जाएँ कि हमें ये समझ में आए कि कोई हमें ऐसे बेकार में टाइम पास के लिए फ़ोन कर रहा है या हम वो फ़र्क समझ पाएँ कि कोई इस वक़्त हमें बहुत अर्जेंसी में फ़ोन कर रहा है और वो इस वक़्त हमसे बात करना चाहता है और अगर हम बात कर लेंगे तो हम उसकी जान बचा पाएँगे।
हुँ। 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 हाँ, बहुत बार जब हमें कोई फ़ोन करता है, हम फ़ोन उठा के बोल उनसे पूछते हैं, कुछ ज़रूरी काम है क्या? नहीं तो बाद में बात कर लेंगे। वो भी एक मौका मिल जाता है, इतना भी पूछ लो कि कुछ ज़रूरी है, कुछ ख़ास बात करना है, तो वो भी दरवाज़ा खुल जाता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
हाँ, ख़ास बात है। हुँ।
चलिए तो आज का सबसे इम्पोर्टेंट टेक अवे हमारे लिए यही है कि इश्यू बहुत सीरियस है, सुसाइड, कोई व्यक्ति खुदकुशी अपनी जान हमेशा के लिए खत्म कर देने के बारे में सोचे, लेकिन उसका सॉल्यूशन उतना ही सिंपल हो सकता है अगर हम सब सुनना शुरू करें।
हुँ।
और मुझे लगता है हमें ये भी समझना होगा कि अगर हम में से कभी किसी को ऐसा ख़्याल आए कि हम खुदकुशी कर लें, तो उस उस ख़्याल को कुछ देर के लिए हटाकर हमें किसी से तुरंत बात कर लेनी चाहिए। ये भी समझना ज़रूरी है, क्योंकि हो सकता है हम में से जो लोग ये शो देख रहे हैं उनमें से किसी को ऐसा लग रहा हो कि वो खुद सुसाइडल हैं, तो प्लीज़ उस ख़्याल को अपने ऊपर हावी ना होने दें और आपको लगता है कि कोई भी ऐसा व्यक्ति जो आपको सुनेगा उससे बात करें।
यस।
Thank you so much Kalpana ji इस पूरे इतने इंपॉर्टेंट टॉपिक पर हमसे बात करने के लिए। आखिर में सबसे जरूरी है सेल्फ केयर, अपना ख्याल हम कैसे रख सकते हैं, इस पर हम अगले और आखिरी एपिसोड में चर्चा करेंगे।
हुँ।
But thank you so much Kalpana ji.
Thank you. नमस्कार।